जन्पधापूर के धाना बाबुगर कोतवाली शेत्र के कुछेसर चौपला के पास वनखंडा से रसूल पूर जा रहे रास्ते पर नहर के पट्री पर रभिवार की तड़के जाड़ियों में एक ब्यक्ति का शब देख रागेरों के होश उड़ गए इसके बाद उन्होंने बाबुगर पुलिस को मामले से आउगत कराया सोचना पाकर बाबुगर पुलिस सता फौरेस सिक्टी मौके पर पहुंची जिससे शब को कबजे मिले कर पोश्ट मौटम के लिए भेज दिया गया मौट की दाय हाथ पर पट्टी बंदी हुई है और हाथ पर कुछ लिखा हुआ भी है पुलिस मौट की पहचान करने का प्रियास कर रही है पोश्ट मौटम रिपोर्ट के बाद ही मौट के कारणों का पता चल सकेगा मामलार अभिवार की सुभय का है जब कुछ एसर चौपला के पास नहर की पट्री पर जाडियों किनारे पड़े करी 42 वर्षी अब्यक्ति के शब पर रहगिरों की नजर पड़ी जिसके बाद उन्होंने तुरंत पलिस को बामली से आउगत कराया सुचना पाकर बाबुगर पलिस सतफ और इसिक्टी मौके पर पहुंची और शब को कब से मिले कर पोश्ट मॉटम के लिए विजद्या मृत्त की पैचान का प्रियास किया ज़ा रहा है हापुर से अभिशे कश्यप की रिपोर्ट लेटिस्ट अपडेट के लिए हमारी चैनल न्यूज इंडिया फस्ट को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें एंड येस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले